Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम संजीव मजोत्रा और आज हम बात करेंगे atomic structure की। और ये 11th क्लास का बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जो बेस है हमारा, हम कह सकते हैं chemistry का एक बेस है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, चाहे वो आप, आप लोअर क्लासेस में पढ़ चुके हैं, जैसे नाइन टेंथ में भी आपने पढ़ा होगा, पर, अ, 11th क्लास में बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक बन जाता है, क्योंकि ये एक हमारा, अ, हम कह सकते हैं बेस है। और इसी बेस से हम आगे, अगर वो बेस हमारा क्लियर होगा, चीज़ें पता होगी, तो आगे हमें, हमारे लिए काफ़ी सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम आज हम बात करेंगे atomic structure की। atomic structure में भी आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे cathode rays की, cathode rays की। ठीक है, और अगले लेक्चर में हम बात करेंगे उसकी प्रॉपर्टीज की बात करेंगे। पर फिलहाल आप जो अब आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा cathode rays पे रहेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, जैसे सबसे पहले डाल्टन ने, जो हमारे साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा हम फेमस थे, जिन्होंने काफ़ी, अ, योगदान रहा उनका chemistry में, तो 1808 में डाल्टन ने अपने एटॉमिक थ्योरी में बताया, एटॉमिक थ्योरी में कहा कि एटम, जो एटम है वो हमारा एक सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है। देखिए, जैसे हम, अ, कोई भी घर बनाते हैं ना, जब घर बनता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे जो बेसिक यूनिट होता है वो क्या होता है, वो हमारी ईंट होती है ना, जैसे ब्रिक्स होती हैं, ईंट जुड़ती है जुड़ती है और एक दीवार बनती है, दीवार से पूरे चारों दीवारें बन के, है ना, फिर क्या बनता है, एक बहुत बड़ा एक कमरा बनता है, कमरे से आगे पूरी बिल्डिंग बनती है। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं ना, ठीक है ना, ये चीज़ें। पर उसमें सबसे पहले मेन चीज़ क्या थी, जो हमारा बेसिक यूनिट क्या था, वो क्या था, एक ईंट। वैसे ही डाल्टन ने कहा कि मैटर का, मैटर चाहे सॉलिड लिक्विड गैस कुछ भी है, सबसे जो बेसिक यूनिट है, जो सबसे छोटा स्मॉलेस्ट यूनिट है, वो क्या है, एटम। और एटम को कहा कि एटम, ग्रीक वर्ड से नाम एटम का पड़ा हुआ है, जो इनडिविजिबल है, जिसको हम डिवाइड नहीं कर सकते, जो आगे इसकी डिवीजन्स नहीं हो सकती, उसको हम काट नहीं सकते, डिवाइड नहीं कर सकते। और उसने कहा कि ये सबसे बेसिक यूनिट है, फंडामेंटल स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, जो हम हर जगह पे, हर मैटर में हमें ये चीज मिलती है। पर हाँ, हालांकि आगे जाके ये फंडामेंटल पार्टिकल तो ठीक है, पर स्मॉलेस्ट नहीं है। आगे जाके और जब हम आगे पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जब आएंगे, तो हमें पता चलेगा कि एटम स्मॉलेस्ट यूनिट नहीं है, एटम से भी छोटे पार्टिकल्स पड़े हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं जो एटम में पड़े हुए हैं, ठीक है। पर अभी तक जो बात चल रही है डाल्टन की, अभी तक इस टाइम पे नाइनटीन सेंचुरी तक अभी हमें पता नहीं था, ठीक है। तो अभी हमारे लिए जो हम मान के चल रहे थे वो क्या था, एटम एक स्मॉलेस्ट यूनिट है। अब तो उसके बाद जब discovery of electrons, जब electrons की डिस्कवरी हुई तो तब जाके हमें पता चला कि नहीं, एटम से छोटा यूनिट, स्मॉलेस्ट यूनिट कुछ और भी है जो एटम में रहेगा। तो उसमें जब discovery of electrons में क्या चीज आएगी हमारी, that is the, that is the discovery of cathode rays. क्या आएगी? Discovery of cathode rays. Cathode rays. अब इसमें बेसिकली हम बात तो यहाँ पे हमने कहा कि electrons की होगी डिस्कवरी, इसमें हमें क्या मिलेगी, discovery of electrons मिलेगी। तो उस टाइम पे अगर हम बात करें तो डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट्स चल रहे थे, डिस्चार्ज ट्यूब जिसे crookes tube बोलते हैं। तो अलग-अलग एक्सपेरिमेंट्स चल रहे थे, उसमें ही एक डिस्चार्ज ट्यूब ली गई और ये आपको पता होना चाहिए ये जो सारे एक्सपेरिमेंट कहाँ से स्टार्ट हुए, किसने शुरू किए, जे जे थॉम्सन। डाल्टन के बाद जो डिस्कवरी ऑफ जो cathode rays आई उसके बारे में जानकारी मिली, ठीक है, वो कौन से साइंटिस्ट थे हमारे, जे जे थॉम्सन। तो जे जे थॉम्सन ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए cathode rays discharge tube use करके। तो ये डिस्चार्ज ट्यूब में क्या किया गया, उन्होंने क्या किया कि इस तरीके से यहाँ पे इलेक्ट्रोड लिए, दो क्या लिए, मेटल इलेक्ट्रोड्स लिए। एक को कहा, एक का था जो नेगेटिव वो क्या था, कैथोड, इधर क्या था, पॉजिटिव एनोड। फिर यहां पे वैक्यूम पंप लगा दिया।
क्यों? वैक्यूम पंप लगाने का मतलब क्या था कि वो सारी एयर को बाहर निकाल लें और अपने मुताबिक डिजायर्ड, अपनी इच्छा के मुताबिक वो अपना प्रेशर सेट कर सके। तो क्या किया, यहाँ पे गैस ली गई, ठीक है, गैस ली गई, बहुत ही कम गैस थी, बहुत ही कम गैस ली गई यहाँ पे। और, और क्या किया गया, यहाँ पे जो एक ऑर्डिनरी प्रेशर था, पहले ऑर्डिनरी प्रेशर था, नॉर्मल प्रेशर रखा गया, तो वहाँ पे जो पोटेंशियल रखा गया वो 5000 से 10,000 वोल्ट रखा गया, हाई पोटेंशियल लगाया गया वहाँ पे। तो देखा कुछ खास गैसेस ने, गैसेस ने कुछ खास इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं की, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं कि ऑर्डिनरी कंडीशंस में क्या कह सकते हैं कि गैस, गैसेस जो होती हैं पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। कहाँ पे? ऑर्डिनरी कंडीशन, जैसे हमने कहा कि जब हमारा ऑर्डिनरी प्रेशर था, नॉर्मल प्रेशर था, वहाँ पे गैसेस ने, गैसेस ने क्या किया, poor conductor of electricity show किया, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं हुई, इवन दो कि वहाँ पे हमने हाई पोटेंशियल अप्लाई किया हुआ था, ठीक है। फिर क्या किया, फिर थॉमसन ने क्या किया, प्रेशर को ten raised to power minus four atmosphere रख दिया और पोटेंशियल डिफरेंस इतना ही रहा, हाई पोटेंशियल, हाई पोटेंशियल लगा दिया फाइव, फाइव थाउजेंड से टेन थाउजेंड वोल्ट के। अच्छा चलो मैं एक चीज बताऊँ, ये क्या थी हमारी, इसे क्या बोला था, क्रुक्स ट्यूब, क्योंकि क्रुक्स जो हमारे, अ, साइंटिस्ट थे वो भी इन्वॉल्व थे इसमें। तो जैसे ही प्रेशर कम किया, जैसे ही प्रेशर कम किया, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट वैक्यूम के नजदीक, ठीक है, तो यहाँ पे गैस बहुत ही ज्यादा कम थी, गैस क्या थी, बहुत ज्यादा कम थी। तो क्या देखा गया, क्या देखा गया, यहाँ पे, यहाँ पे एक और चीज लगा दी, यहाँ पे फ्लोरिसेंट मटेरियल यूज किया गया, जिंक सल्फाइड। फ्लोरिसेंट क्या होता है, जैसे, अ, जैसे ये आपको नजर आ रहा होगा फ्लोरिसेंट कलर है ना, ठीक है। फ्लोरिसेंट जैसे कोई चीज वहाँ पे टकराती है तो वो चमकना शुरू कर देता है, ठीक है। तो वैसे ही था कि क्या देखा गया कि जैसे ही प्रेशर कम किया, प्रेशर कम किया, हाई वोल्टेज लगाया, तो वैसे तो इसमें से कुछ निकल के, रेज निकल के रेज निकल के यहाँ पे गई और यहाँ पे ग्लो आना शुरू हो गया, ग्रीन कलर का चमकना शुरू हो गया। ये नजर नहीं आई, इनविजिबल है, बहुत ज्यादा फास्ट चली गई, पर यहाँ पे ग्लो आना शुरू हो गया, जिससे कि लगा कि यार शायद कुछ ना कुछ इधर चला गया, कुछ ना कुछ रेज इधर जा रही हैं, और यहाँ पे ग्लो आना शुरू हो गया, ग्लो चमकनी शुरू हो गई यहाँ पे डॉट्स जो जिंक सल्फाइड थी। तो इससे प्रूव क्या हुआ कि कुछ ना कुछ तो यहां से इधर को गया, तभी यहां पे क्या हो गया, कुछ ग्लो आना शुरू हो गया, चमकना शुरू हो गया। अब ये जो रेज थी, रेज इनविजिबल थी, बहुत ज्यादा फास्ट चली गई, बहुत तेजी से जा रही थी क्योंकि वैक्यूम था, ठीक है, बड़ी तेजी से ट्रैवल करी गई, चली गई। और, और ये भी था जब हाई प्रेशर जैसे देखो हुआ क्या था, जैसे हमारे पास क्या है, ये हमारा इलेक्ट्रोड है मेटल का है, तो इलेक्ट्रोड है मेटल का है, जैसे ही अब हाई यहाँ पे पॉजिटिव प्रेशर इधर, इधर को क्या करेगा, पॉजिटिव वाला इसको क्या करेगा, इसमें से electrons बाहर निकालेगा। हुआ एक्चुअली यही है ना कि इसने क्या किया, जब हाई पोटेंशियल लगाया होगा तो ये नेगेटिव है, नेगेटिव नेगेटिव है, यहाँ पे मेटल है ना, तो यहाँ पे इसमें से खींच के खींच के electrons बाहर निकले होंगे, electrons इसमें से बाहर निकले होंगे। हालांकि हालांकि यहाँ पे भी जो गैस है, गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, गैस है जो गैस में से भी आयन, गैस में से भी आयनाइजेशन हुई होगी। जैसे ये electrons, electrons यहाँ पे जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वहां पे भी टकराए होंगे, ये electrons भी गैस के मॉलिक्यूल्स, ये electrons हैं ये भी तो टकराए होंगे, यहाँ पे, यहाँ पे टकराए होंगे तो इसमें से भी electrons निकले होंगे। हालांकि ये electrons बहुत कम हो गए, गैस हमने बहुत कम ली है। तो, तो क्या हुआ कि इसमें से जो electrons थे वो निकल के बाहर चले गए और रेज सीधी की सीधी चली गई और यहां पे आके ग्लो आना शुरू हो गया। तो इन रेज को क्या बोल दिया, इन रेज को, इन रेज को हमने क्या बोल दिया, cathode rays. मतलब cathode rays किसकी बनी हुई है, cathode rays बनी हुई है electrons की। cathode rays किसकी बनी है, electrons की। अब ये electrons कब निकले बाहर, जब हमने प्रेशर बहुत ज्यादा कम कर दिया, ऑलमोस्ट वैक्यूम, प्रेशर बहुत ज्यादा कम कर दिया और हाई पोटेंशियल लगाया। ये दो चीजें याद रखनी है, प्रेशर बहुत कम किया और हाई वोल्टेज लगा दिया। जब जैसे निकाला तो इसमें से इलेक्ट्रोड्स, कैथोड में से electrons बाहर निकले और बाहर निकल के सीधे बड़ी फास्ट तेजी से, इनविजिबल तेजी से ट्रेवल किए फ्रॉम कैथोड टू एनोड। ये क्या है एनोड, ये क्या है कैथोड, कैथोड टू एनोड। इसका मतलब कैथोड से एनोड की तरफ गए हैं।
कैथोड से एनोड की तरफ, कैथोड पे चार्ज, ये चार्ज क्या नेगेटिव, मतलब नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ कोई चीज गई है। नेगेटिव से पॉजिटिव कब जाएगी? अब ये क्या होगी, खुद ही नेगेटिव होगी। इसका मतलब जो चीज यहां से इधर को जा रही है वो क्या होगी, दिमाग में आया कि यार जो चीज नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रही है, इसका मतलब जो ये जो रेज हैं इन पे चार्ज, इन पे चार्ज, इन पे चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा। इन पे चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा। तभी ये क्या कर रही है, यहां से लेफ्ट से राइट, मतलब लेफ्ट से राइट मतलब ये कैथोड से एनोड की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ मूव कर रही है। तो यहां से हमारा उन्होंने दिमाग में आया कि हाँ ठीक है, ये जो नेगेटिव रेज जा रही हैं ये क्या है, electrons है। और एक्चुअली पता चला जब इसकी ई बाई एम वैल्यू जो आई, ई, ई बाई एम का मतलब चार्ज टू मास, ये जो वैल्यू थी चार्ज टू मास जो वैल्यू आ रही थी electrons की, वो सभी में सेम आ रही थी। इसका मतलब आगे मैं बताऊंगा, इसे एक्सप्लेन करूंगा। ई बाई एम जो वैल्यू जो भी आई electrons की, तो चाहे कोई भी गैस ले लो, चाहे कोई भी इलेक्ट्रॉन ले लो, सभी में सेम आ रही थी। क्योंकि एक्चुअल में ये चीज देखनी है, जो cathode rays जो आ रही है वो किससे आ रही है, कैथोड से। गैस भी cathode rays दे रहा है, पर मेन जो रोल है वो किसका है, जो इलेक्ट्रोड लिया आपने। फिर क्या किया गया था, गैस को भी चेंज किया गया, पर वो जो ई बाई एम वैल्यू थी वो सेम आ रही थी। इलेक्ट्रोड को भी चेंज करके देखा मेटल के अलग अलग, तब भी E by M value same आ रही थी। इससे क्या प्रूव हुआ कि जो cathode rays हैं, cathode rays जो हैं वो क्या है, किस पे डिपेंड कर रही हैं, वो हम कह सकते हैं जो ई बाई एम जो हमारी वैल्यू आ रही है वो गैस पे डिपेंड नहीं करेंगी। कोई भी गैस ले लो, कोई भी इलेक्ट्रोड ले लो, सभी में वो वैल्यू सेम है। सेम का मतलब ये हमें हर जगह हर मैटर में ये चीज मिलने वाली है, ठीक है, हर जगह पे। इसका मतलब ये कौन सा पार्टिकल हो गया हमारा, फंडामेंटल पार्टिकल है। हमें हर एटम में ये चीज मिलेगी और ये नेगेटिव चीज होगी, नेगेटिव चार्ज होगा इस पे, नेगेटिव चार्ज होगा तो फंडामेंटल पार्टिकल हर जगह पे हमें मिलेगा, क्योंकि इसकी ई बाई एम वैल्यू जो आ रही थी वो सभी में सेम आ रही थी, चाहे वो कोई भी गैस ले लो, चाहे कोई भी इलेक्ट्रोड ले लो, सभी में वो क्या था, सेम आ रहा था, ठीक है, क्लियर। अब ये देखिए जो मैंने अभी बताया था, अब ये कैसे पता च-, ये कैसे पता चला था कि यहाँ पे डॉट्स आ गए, क्योंकि ये जो लिया था हमने, ये क्या लिया था, परफोरेटेड लिया था। एनोड क्या था, परफोरेटेड था, इसमें से रेज निकल गई, क्रॉस कर गई और यहाँ पे डॉट्स लगने शुरू हो गए, ठीक है। तो ये था हमारा यहां तक। फिर अब ये जो मैंने अभी बताया आपको ई बाई एम वैल्यू, जो ई बाई एम वैल्यू दी थी थॉम्सन ने, वो क्या थी, वन पॉइंट इलेक्ट्रॉन की, जो हमारा पूरा ई बाई एम वैल्यू थी इलेक्ट्रॉन की, वो क्या थी, one point seven five eight eight two zero into ten power eleven coulomb per K G, ये ई बाई एम वैल्यू दी, ठीक है। फिर ये क्या थी, चार्ज Mass charge to mass ratio. अब ये जो चार्ज की वैल्यू थी ये किसने किसने दी? मिलिकन ने, रॉबर्ट मिलिकन ने चार्ज की वैल्यू दी है हमें 1.6022 into ten raised to minus nineteen coulomb. फिर इससे हमने क्या निकाला? मास निकाला। मास क्या निकाला? E by M, E by E by M को डिवाइड किया और हमारे पास जो मास है इलेक्ट्रॉन का वो क्या आया? That is 9.1094 into ten raise to minus thirty one K G. Nine point one zero भी कह सकते हो, इसको 1.76 भी कह सकते हो, इसको 1.60 भी कह सकते हो सिंप्लीफाई करने के लिए। तो, तो मैंने क्या बताया कि थॉम्सन ने क्या दी थी? ई बाई एम वैल्यू दी थी। ये जो ई बाई एम वैल्यू थी ये सभी में, ये वाली सभी में, सभी पार्टिकल्स में, जो हमारे कोई भी गैस ले लो, कोई भी इलेक्ट्रॉन ले लो, उनमें जो ई बाई एम वैल्यू आ रही थी electrons की वो क्या आ रही थी? One point one point seven five eight eight two zero ten power eleven coulomb पर के जी। ये सभी में सेम थी। इसका मतलब ये सभी में सेम है तो ये सभी में रहेगी, मतलब ये फंडामेंटल पार्टिकल सभी में मौजूद होगा। ठीक है, तो ये सभी में रहने वाला, ये सभी में मौजूद होगा। तो इससे प्रूव हो गया कि ये क्या था, हमारा फंडामेंटल पार्टिकल। ठीक है, तो मिलिकन ने क्या किया था, चार्ज की वैल्यू निकाली थी अपने ऑयल ड्रॉप मेथड जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें से उसने क्या निकाला, चार्ज की वैल्यू, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के चार्ज की वैल्यू निकाली one point six zero two two into ten to minus nineteen coulomb. ठीक है, उससे हमने क्या निकाली है, mass of, mass of electron, जो हमारा कितना था nine point one zero nine four into ten to minus thirty one K G. ठीक है, तो ये जो <clears throat> हमारा मास था वो क्या था, one point eight three seven of hydrogen atom. Hydrogen atom का one upon eighteen thirty seven हिस्सा था किसका, हाइड्रोजन एटम का। ठीक है, <clears throat> और इसे कैसे लिख सकते हैं, five point four five into ten to minus four times, मतलब इतना ज्यादा हम कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन जो इसका जो हम, मास था वो इससे इतना ज्यादा एटम से, हाइड्रोजन के एटम से इतना ज्यादा कम था, one upon one eight three seven जो इसका पार्ट था। ठीक है, तो ये था हमारा <clears throat> आज जो cathode rays का जो बेसिक हमारा हम जो किस तरीके से जो cathode rays बनी और cathode rays से हमने फाइंड किया कि ये cathode rays क्या है, एक्चुअली ये रेज है किसकी, electrons की। जो electrons की जो रेज है कहां से निकली है, जो इलेक्ट्रोड दिया है, इलेक्ट्रोड कौन सा लिया है, कैथोड दिया है, कौन सा लिया है, कैथोड। और इसमें खास चीज क्या थी कि ये जो electrons हैं, जो रेज निकली हैं, ये यहां से ये सभी में मिलेंगी आपको, जितने भी हमारे एटम्स होंगे, कोई भी एटम्स मैटर में कोई भी एटम्स होंगे, सभी में ये फंडामेंटल पार्टिकल रहने वाला, उस पर चार्ज कौन सा होगा, नेगेटिव होगा। चाहे आपको गैस लीक चेंज करके देख लो, चाहे आपको इलेक्ट्रोड चेंज करके देख लो, आपको उसकी जो ई बाई एम वैल्यू थी वो सभी में सेम नजर आ रही थी। सेम नजर आ रही है मतलब ये तो फंडामेंटल पार्टिकल है, ये तो मिलेगा मिलेगा कहीं ना कहीं, कोई भी ले लो मैटर, कोई भी ले लो, उनके एटम्स में आपको ये मिलने वाला है। तो इससे हमें क्या मिला, इलेक्ट्रॉन की खोज मिल गई, डिस्कवरी ऑफ electrons हमें यहां से मिला, कहां से, cathode rays. ठीक है, तो ये कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि ये जो cathode rays एक्चुअल में क्या है, cathode rays क्या है, ये एक्चुअल में electrons की रेज ही है। जब हमने हाई पोटेंशियल लगाया तो इसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर निकले और बाहर निकल के इधर को चले गए और सीधे मूव किए और यहाँ पे जाके कह सकते हैं हम ग्लो करने शुरू हो गए। ठीक है, अब <clears throat> देखो एक्चुअली थॉम्सन को ज्यादा क्रेडिट क्यों जाता है cathode rays में, क्योंकि उसने इसकी प्रॉपर्टीज बतानी शुरू की थी। जब हम अगले लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे तो properties of cathode rays, क्या करेंगे, properties of cathode rays बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले अगर आपको ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आगे आपके लिए प्रॉपर्टीज आसान होगी, उसके बाद फिर एनोड रेज पे फोकस करेंगे। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही था। तो मुझे इजाज़त दीजिए, दोबारा अगले लेक्चर में हाजिर होंगे, cathode rays की प्रॉपर्टीज लेके आएंगे। तब तक के लिए aapka gurukul चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे। Thank you, good bye, take care.